आज हम अपने kitchen में एक नया experiment करने वाले हैं। क्या आप लोग देखने में इंटरेस्टेड हैं? अगर आप लोग इस experiment को देखने के लिए इंटरेस्टेड हैं तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। पूरी वीडियो में आपको कहीं भी ये experiment देखने को मिल सकता है। तो फ्रेंड्स, सबसे फर्स्ट नंबर की जो टिप है वो है, हम एक नींबू लेंगे और नींबू को इस तरीके से हम कटोरी में निचोड़ लेंगे। नींबू का जितना भी रस होगा उसे हम अच्छे से निचोड़ लेंगे और इसके जो बीज होंगे उन्हें हम अलग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये वाली टिप एंड ट्रिक बहुत ही ज़्यादा काम किया है, बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। आप लोग भी ज़रूर से एक बार इसे ट्राई करके देखिएगा। यकीन है कि आप लोग ज़रूर तारीफ़ करें, थकेंगे नहीं। तो फ्रेंड्स, इसके बीज मैंने सारे निकाल दिए थे। उसके बाद इसमें हम कर, एक कटोरी पानी इसमें ऐड कर देंगे। उसके बाद मैंने आठ से नौ ली हैं काली मिर्च और इसे हम ऐड कर देंगे। आप काली मिर्च की जगह लौंग भी ले सकते हैं। और ये हमारा होम मेड रूम फ्रेशनर बन करके तैयार है। आप लोग किसी भी, आप इसे कोई भी स्प्रे वाली बोतल में ट्रांसफ़र कर लीजिए, उसके बाद आप अपने रूम में स्प्रे कर सकते हैं। इस अब चलते हैं आज की नेक्स्ट टिप की तरफ। हम जब भी नींबुओं का यूज़ करते हैं तो नींबू के जो छिक्कल होते हैं उन्हें हम ख़राब समझ कर फेंक देते हैं, इनका भी हम यूज़ करेंगे। तो फ्रेंड, जब भी हम अपने kitchen में काम करते हैं तो हमारे जो नेल्स हैं वो पीले हो जाते हैं या फिर बेजान हो जाते हैं, बेरुखे से रखते हैं। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले कॉलगेट लेंगे, कॉलगेट को हम नेल्स पर लगा देंगे इस तरीके से। उसके बाद नींबू के जो छिक्कल हैं जिनको हमने यूज़ कर लिया है, जिसका हमने रस निकाल लिया है, उसके बाद इससे हम इस तरीके से इसे लगा देंगे। इससे जब हम हल्का हल्का रफ़ करेंगे तो आप लोग देखेंगे कि आपके जो नेल्स हैं, आपके जो नाखून हैं, उनमें कितनी जान आ जाएगी और कितने वाइट लगेंगे, कितने ही अच्छे लगेंगे। अगर आप लोग मैनीक्योर नहीं कर पाते हैं तो आप इस तरीके से अपने घर पर अगर नेल्स को भी साफ़ कर लेंगे तो आपके जो पूरे हाथ हैं वो बहुत ज़्यादा सुंदर लगेंगे और एक नई जान आ जाएगी। तो फ्रेंड्स, आप लोग रिजल्ट स्वयं देख लीजिए। अब मैं आपको हैंड वॉश करके दिखा रही हूँ, आप नेल्स देख सकते हैं कितने ही अच्छे लग रहे हैं। अब चलते हैं आज की नेक्स्ट टिप की तरफ, जो कि है कंघा की। कंघा हम सभी के घर में होते हैं। कंघा और हार्पिक से मैं आज आपको ऐसी टिप एंड ट्रिक बताऊंगी जिसे देखने के बाद आपका दिल बहुत ज़्यादा खुश हो जाएगा और आप लोग खुद सोचेंगे ये टिप एंड ट्रिक हमें पहले क्यों नहीं पता था। तो हम सबसे पहले एक बेकार वाला सॉक्स होता है, हम सभी के घर पे बेकार सॉक्स मिल ही जाता है, तो उस सॉक्स को लेंगे और उसमें हम कंघे को इस तरीके से इसमें डाल देंगे। आप चाहें तो जो रबड़ बैंड होती है उसे इसे अच्छे से आप फिक्स कर देंगे, अगर नहीं तो आप हाथ से भी इसे अच्छे से टाइटली पकड़ लेंगे। उसके बाद आप हार्पिक लेंगे और हार्पिक को इस तरीके से इस पर लगा देंगे। आप ध्यान रखिएगा कि जिस तरफ उसके दांत होते हैं कंघे के, उस साइड में नहीं लगाना है, इसके अपोजिट साइड में लगाना है।
हार्पिक को इस तरीके से लगा देंगे। उसके इसे लगाने के बाद हम चलते हैं अपने kitchen के तरफ। जो kitchen की स्लिप होती है, प्लेटफॉर्म होता है, तो हमारे गैस का जो काम होता है उसमें जो टाइल्स होती हैं वो बहुत ज़्यादा चिकनी हो जाती हैं, बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाती हैं। जैसे हम बहुत ज़्यादा साफ़ करते हैं उसके बाद भी उसके किनारे साफ़ नहीं होते हैं। तो फ्रेंड्स, आप इसे एक बार इसे रगड़िएगा, उसके बाद आप देखेंगे कि आपके थोड़े से हार्पिक से कितना सारा एरिया कवर हो जाता है और आप लोग गंदगी स्वयं देख सकते हैं। हमें बाहर से लगता है कि हमारा साफ़ है, लेकिन जब उसे आप साफ़ करेंगे हार्पिक से तो उसमें दबी से दबी जो गंदगी होगी वो निकल आएगी। अब चलते हैं आज की नेक्स्ट टिप की तरफ। ये है जो लोग स्टिचिंग करती हैं महिलाएं, जो लोग स्टिचिंग करते हैं, जो लोग रील लेके आते हैं मार्केट से, तो आजकल धागा बहुत ज़्यादा कच्चा आने लगा है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ये धागा बहुत आसानी से टूट जाता है, जिसकी वजह से सिलाई भी बहुत आसानी से टूट जाती है। तो धागा को पक्का करने के लिए हम क्या टिप एंड ट्रिक को फॉलो करेंगे, तो आज मैं आप लोगों को बताती हूँ। तो सबसे पहले हम जितनी भी नई रील है उन्हें हम निकाल लेंगे और उसके बाद हम चलते हैं अपने गैस स्टोव की तरफ। गैस को ऑन करेंगे, फ्लेम को हाई कर देंगे, उसके ऊपर तवा रखेंगे, तवा को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। जब तवा हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा उसके बाद हम इसमें रील्स डाल देंगे। सारी रील को डालने के बाद एक बार इसे अच्छे से चला देंगे और चारों तरफ से इसे अच्छे से गर्म होने देंगे। जब ये धागा हमारा अच्छे से पक जाएगा तो उसके बाद आप देखेंगे कि आपका जो धागा है उसे आप कितना भी तोड़ें धागा आपका नहीं टूटेगा। धागा आपका इससे बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाता है, बहुत ज़्यादा पक्का हो जाता है। जो लोग स्टिचिंग करते हैं उन महिलाओं के लिए ये वाली टिक एंड ट्रिक बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। अब चलते हैं आज की नेक्स्ट टिप की तरफ, जिसे हम experiment भी कह सकते हैं। ये हमने मिक्सी का जार लिया है। जब भी हम मिक्सी का जार धुलते हैं, वॉश करते हैं, तो हमें उसे जितना भी पोंछ लें, लेकिन क्या होता है मिक्सी के जार के अंदर का जो मॉइस्चर होता है वो रह ही जाता है और हमें इसे ढक्कन लगा के भी रखना होता है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि हम मिक्सी के जार में अगर सूखी चीज़ें पीसते हैं तो हम इसे वॉश नहीं कर सकते हैं, और अगर इसे हम खुल के खुले हुए रखेंगे तो इसमें बहुत ज़्यादा गंदगी, इसमें डस्ट बैठ जाएगी, जिसके वजह से हम जो भी चीज़ इसमें पीसेंगे वो हमारी ख़राब हो सकती है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, तो चलो फ्रेंड्स आज मैं बताती हूँ। सबसे पहले हम एक तौलिया से इसे अच्छे से पोंछ लेंगे। जो भी आप kitchen में कपड़ा यूज़ करते हैं उसे अच्छे से पोंछ लें। उसके बाद चलेंगे हम अपने गैस के तरफ। गैस के तवे पर हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। गैस के ऊपर तवे को रख के हाई फ्लेम पर। उसके बाद मिक्सी के जार को इसे उल्टा करके रख देंगे। इससे क्या होगी, आपके जो तवे की हीट होगी वो मिक्सी के जार में जाएगी और इसके अंदर का जो भी मॉइस्चर होगा वो ख़त्म हो जाएगा। तो इस तरीके से आपका जो मिक्सी का जार है वो भी एकदम साफ़ सुथरा रहेगा और साथ ही साथ में उसमें फंगल्स वगैरह नहीं पनपेंगे। तो फ्रेंड्स ये वाली टिप एंड ट्रिक बहुत ज़्यादा यूज़ की है। अगर आपको इसमें से एक भी अगर आइडिया अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट करके ज़रूर बताना आपको कौन सी टिप अच्छी।